Gyapanacademy के इस ज़बरदस्त geography की क्लास में। और आज का क्लास पता है क्यों शानदार होने वाला है? क्योंकि ये पूरा का पूरा क्लास बाबू ट्रिक से भरा हुआ है और मैं गारंटी देता हूँ कि आपको इसमें हंड्रेड परसेंट नहीं, हंड्रेड परसेंट नहीं दे सकते, ninety nine point nine percent guarantee दे रहे हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट गारंटी का जिम्मेवारी सिर्फ भगवान गॉड दे सकता है, खुदा दे सकता है। यहाँ पे आपको नोट्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाएगा, आर एस फ्री यानी फ्री में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसीलिए बाबू देखिए, अगर ऐसा लग रहा है कि आपके लिए बहुत अच्छा मेहनत हुआ है तो आप अपने गुरुजी के लिए कुछ तो कीजिएगा ना। तो एक काम कीजिए ना, सेशन को शेयर कर दीजिए। अब हम कहेंगे तो आप कीजिएगा नहीं, ठीक है, अच्छा लगेगा तो खुद कर दीजिएगा, है कि नहीं। चलिए, और एक बार लाइक के बटन को दबा के फिर क्लास को शुरू कीजिए। चलिए, यहाँ देखिए क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, अजीब सा क्वेश्चन नहीं है। निम्नलिखित खनिजों में से कौन सा एक भूरा हीरा के रूप में जाना जाता है, यानी भूरा खनिज किसे कहा जाता है? अरे यार ये कोयला है, कोयला चार प्रकार का होता है, कितना बार? चार। तो उसमें कोई ऐसा कोयला होता है जो भूरा टाइप का होता है, तो लिग्नाइट। क्या होता है? लिग्नाइट एक ऐसा कोयला है जो भूरा कलर का होता है। आप बताइए हमको एक चीज़ कि कोयला के चार प्रकार कौन कौन है, तो आपको बता दें कि पहला है एंथ्रासाइट, उसके बाद है बिटुमिनस, उसके बाद से है लिग्नाइट और उसके बाद है पीट। याद रखिएगा A B L P, A B L P, जिसमें सबसे शुद्ध होता है एंथ्रा, एंथ्रासाइट होता है। और भारत में बी से भारत होता है और बी से बिटुमिनस भी होता है, तो भारत में बिटुमिनस पाया जाता है। सबसे घटिया कोयला पीट, क्योंकि घटिया आदमी को पीटा जाता है ना, वही बात है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए ये वाला कोयला अगर जलाइएगा ना बड़ी धुआं देगा, ठीक है, अच्छा कोयला ये नहीं है। यहाँ पे पूरा का पूरा हम लिख भी दिए हैं। यहाँ देखिए तो लिग्नाइट को ही भूरा कोयला कहा जाता है या भूरा कोयला या भूरा हीरा कहा जाता है, ठीक है, इसके नाम से जाना जाता है। झारखंड में लगभग कितना संतानवे परसेंट, झारखंड में कोयला संतानवे परसेंट पाया जाता है। अब कहिएगा सर सबसे ज़्यादा कोयला झारखंड में ही पाया जाता है, तो हाँ बाबू। अब ये कहाँ पाया जाता है? झारखंड में भी कहाँ पे? तो यहाँ देखिए, यहाँ पे नदी का चार नाम लिखे, इसी के घाटी में पाया जाता है। दामोदर नदी, सोन नदी, महानदी, गोदावरी नदी, इस चार नदियों के बेसिन में कोयला पाया जाता है, जमीन के अंदर नदियों के बेसिन में पाया जाता है। इसमें संतानवे परसेंट। इसका ट्रिक याद करो चारों नदी का, दसों गो महानदी। देखिए तो बाबू क्या लिखे हैं, दसों गो महानदी, ठीक है, दसों गो महानदी में कोयला पाया जाएगा। इसका मतलब नहीं, नदी चारे गो है, ठीक है। दस से हो जाएगा दामोदर, सो से हो जाएगा सोन, गो से गोदावरी और महानदी। तो दसों गो महानदी याद कर लीजिएगा। इस चार नदी में से, इस चारों नदी में संतानवे परसेंट कोयला पाया जाता है। तो आपसे objective क्वेश्चन पता है क्या पूछेगा कि इनमें से किस नदी में मतलब कि कोयला अधिकतर नहीं पाया जाता है, या गोंडवाना सॉरी झारखंड कोयला क्षेत्र का नहीं है, तो इसमें से तीन गो दे देगा, एगो अन्य कोई दे देगा, जैसे मान लीजिए दे देगा इंद्रपुरी वगैरह दे देगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जलाशय वगैरह का नाम दे देगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में पाए जाने वाले कोयले की किस्म क्या है, तो बताया था ना बी से भारत, तो बिट्टू मिनस हो जाएगा, और बिट्टुआ नाम यहीं पे होता है, ये सब देखो तो इंडिया का नाम है नहीं है, तो ये बिट्टू मिनस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए चार प्रकार का कोयला है कि नहीं, यहाँ पे देखिए तो है लिग्नाइट, लिग्नाइट घटिया कोयला है। यहाँ पे देखिए एंथ्रासाइट सबसे शुद्ध कोयला, देखिए चमक रहा है, चमक रहा है कि नहीं। और यहाँ पे देखिए क्या है, नहीं यहाँ पे बिटुमिनस है, लिग्नाइट है, एंथ्रासाइट है। बिटुमिनस यही भारत में कोयला देखो काला होता है ना, और ये है सब बिटुमिनस, इसका मतलब होता है इसे पीट कहते हैं, क्या कहते हैं, पीट कोयला, जो सबसे घटिया घटिया कोयला होता है। चलिए यहाँ पे देखिए एंथ्रासाइट सबसे शुद्ध कोयला, भाई सबसे शुद्ध कोयला है तो कुछ क्वालिटी है, नब्बे प्रतिशत से भी अधिक कार्बन की मात्रा होती है और अत्य सबसे ज़्यादा उष्मा, गर्मी यानी गर्माहट यही देता है, कोयला गर्मी नहीं देता है। और भारत वाला जो है, भारत में बिटुमिनस पाया जाता है जो सत्तर से नब्बे परसेंट ये कोयला गर्माहट देता है, इसमें कार्बन की मात्रा होती है। और सबसे निम्न प्रकार का कोयला होता है पीट, पीठ लिखा गया है, पीट होगा, ठीक है, पीटाने वाला आदमी जानते ही वही अलग चीज़ हो जाएगा। यहाँ देखिए थोड़ा सा और आपको बता दें कि लिग्नाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, तो लिग्नाइट सबसे ज़्यादा पाया जाता है तमिलनाडु में, ठीक। और इसे हरा हीरा भी कहते हैं, अभी आपको बताए थे हरा हीरा तमिलनाडु में। तमिलनाडु जितने भी साउथ फिल्म बनता है ना, देखिएगा बड़ा उसमें जंगल खेत उत का लुंगी पहन के दाब लेके चल देता है, तो वहाँ पे खेती होती ज़्यादा होता है, ठीक है। तो वहाँ पे हरियाली, तो हरा हीरा कहाँ पे पाया जाएगा, तमिलनाडु में। चौरानवे प्रतिशत ये बेसी इसके बेसिन में पाया जाता है। अब आते हैं तेल क्षेत्र के बारे में, तो सबसे पहले तेल के कुएं कहाँ खोदे गए, या सबसे पहले तेल, जितना भी हमारा गाड़ी चल रहा है ना बाबू, इसमें ये जो तेल डालाता है सबसे पहले कहीं ना कहीं भारत में खोजा गया होगा ना, तो हाँ असम के, ये वाला असम ऐसे ये बीच में असम है ना, इंडिया के इस साइड सेवन सिस्टर में असम है, तो असम में खोदा गया था, ये आप याद रखिएगा। और एक और चीज़ आपको बता दें, पूरे भारत को कोयला क्षेत्र को दो हिस्सा में बांटा गया है, ठीक है। अगर बात करें तो पहले इधर वाले उत्तरी भारत को गोंडवाना बोलते हैं और इस सेवन सिस्टर को टर्सियरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टर्सियरी, ठीक है, टर्सियरी क्षेत्र बोलते हैं। याद रखिएगा क्योंकि पूछता है एग्जाम में। तो देखिए इस तरह से राज्य का नाम याद कीजिएगा ना, कौन राज्य किस क्षेत्र में आता है, तो बहुत मेहनत पड़ेगा। इसी के लिए उपाय है, इस वाले इलाका को टर्सियरी, ट वाला, ठीक, और इस वाला इलाका इलाका को ग, तो गट याद रखिए ना, गट या जीटी रोड याद रखिए, जीटी रोड ग्रैंड ट्रंक होता है ना, वही जी से गोंडवाना हो जाएगा, इधर पाया जाएगा, और टी से बाद वाला इसके साइड वाला सेवन सिस्टर पाया जाएगा। चलिए, तो भारत में पहला तेल कुएं कहाँ खोदे गए, असम के डिगबोई में, तो ये भी याद आप रख सकते हैं। यहाँ देखिए पेट्रोलियम सबसे ज़्यादा, अब पेट्रोलियम माने पेट्रोल मत समझिएगा, ज़मीन के नीचे से निकलने वाले हर वो चीज़ जो तैलीय पदार्थ का होता है, तेल टाइप का, वो पेट्रोलियम है, ठीक है। उसमें पेट्रोल, डीजल, किरोसिन सब आता है। पेट्रोलियम असम के डिगबोई में, और एक नरकटिया तेल यहीं पे है, याद रखिएगा नरकटिया, नरकटिया भी है कहाँ पे, आपका असम है। यही कौन सा क्षेत्र में आता है, टर्सियरी। वैसे टर्सियरी ये गलत लिखा है, टरी टरी लिखा गया है, ठीक है, ये गलत है। चलिए अगला देखते हैं। इसका पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिल जाएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में तो खैर उसमें तो सिर्फ वीडियो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। सबसे सर्वोच्च कोटि का कोयला कौन होता है, सबसे अच्छा कोयला एंथ्रासाइट, और भारत में कौन, बिटुमिनस। तो ये एंथ्रासाइट आपका आंसर सही हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए तो एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह, ठीक है, तो तारापुर, तारापुर है। एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कौन है, तारापुर है। तारापुर कहाँ है, तो याद रखिएगा तारा, तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा, वो वाला हो जाएगा। तारापुर है यहाँ पे, कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है बाबू, महाराष्ट्र में है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह तारापुर है। और यही अगर क्वेश्चन <clears throat> आपसे पूछ दें कि कलपक्कम कहाँ है, तो कलपक्कम तमिलनाडु में। देखिए कलपक्कम, कुडनकुलम, जिसमें कम और लम आता है ना, वो सब तमिल में होता है। तमिल में भी म और ल ढेर आता है, ठीक है, इसी की वजह से म और ल में तमिलनाडु। नरौरा, नरौरा हो जाएगा यूपी में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और रावत हो जाएगा राजस्थान में। तारापुर तो जानते ही हो कहाँ पे हो जाएगा, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र वाला में। अब चलिए अगला क्वेश्चन, मैग्नीज। अब ये बहुत आसान ट्रिक बता रहे हैं। मैग्नीज का सर्वाधिक भंडार कहाँ पे है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा मैग्नीज होता है? तो सुनिए, एक लड़की थी, कहानी समझ लीजिएगा याद हो जाएगा। एक लड़की थी, वो गुस्सा होके अब मैगी को साइड कर दी, ठीक है, समझ, अब उड़ गई वहाँ से। मान लो कि कोई मैगी खा रहा है, अब बीचवा में कोनो, सॉरी, मान लो कि टीवी कोई देख रहा है, मैगी खा रहा है, बीच में कौन आएगा तो उसको हटाने के लिए मैगी को साइड करके आप वहाँ से क्या करोगे, उड़ जाओगे ना। तो मैगी को साइड करना है, साइड करना है, तो याद रखिएगा उड़ गई, उड़ गई, मैगी को साइड करके उड़ गई। तो मैगी यानी कि मैग्नीज और साइड से हो जाएगा बॉक्साइड, ये दोनों उड़ीसा में पाया जाता है। साइड और मैगी दोनों, मैग्नीज और बॉक्साइड कहाँ पे पाया जाता है, उड़ीसा में। तो मैगी यहाँ पे हो गया, मैगी को साइड करके उड़ी है तो ये उड़ीसा हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन आएगा तो आपको बताना पड़ेगा। देखो यहाँ लिख भी दिए हैं कि उड़ीसा में मैग-, मैग्नीज और बॉक्साइड सर्वाधिक होता है। एक टन इस्पात लोहा वगैरह बनाने में, ठीक है, कितना, दस किलो मैग्नीज की आवश्यकता होती है। कर्नाटक, कर्नाटक में लोहा और सोना और अरुणाचल प्रदेश में ग्रेफाइट पाया जाता है। इसका ट्रिक समझिए, एक लड़का गांव में कर लिया मार, और मार झगड़ा हो गया, ठीक है, तो अब वो आया, आ, एक उसका नाम था अरुण, लड़का का क्या नाम था, अरुण। तब तक उसका दोस्त आया, अब बोला पता है हम लोग जो मार किए हैं लड़का को बहुत चोट लग गया है, ठीक है। तो अब ये अरुण चुपचाप नौटंकी करके सोया हुआ था, क्या हुआ था, सोया हुआ था। तो आके बोला अरुण फाइट करके सो गया है, नाटक कर रहा है। तो यहाँ समझिएगा, नाटक करके लो, अब देखो लड़का को क्या बोला, लो नाटक करके सो गया, लो नाटक करके सो गया, समझ में आया? तो लोहा कहाँ पाया जाता है? लोहा और सोना कर्नाटक में पाया जाता है। लो नाटक करके सो गया, तो लो नाटक से हो जाएगा लोहा और सोना सो गया। चल फाइट करने, तो चल फाइट करने से अरुणाचल प्रदेश में फाइट से ग्रेफाइट हो जाएगा। याद हुआ? अरुणाचल प्रदेश में देखो लो नाटक करके सो गया, चल फाइट करने, मार के भागा है फिर दोबारा वो मारने आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला आप याद रखेंगे। और यहाँ पे झारखंड में सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्या है, यूरेनियम वगैरह पाया जाता है और कोयला वगैरह गोंडवाना समूह में पाया जाता है उत्तर पूर्वी इलाका में। किस राज्य में सर्वाधिक बॉक्साइट होता है? आपको बताया था ना, लो नहीं, लो नहीं, सॉरी, मैगी को साइड करके उड़ गया, तो मैग्नीज और बॉक्साइट उड़ीसा में पाया जाता है, ठीक है। चलिए मुंबई, मुंबई में भी तेल निकाला गया था, पहला निकाला गया था तेल क्षेत्र पहला है असम, ऐसे असम सेवन सिस्टर में, ठीक, और दूसरा है मुंबई में तेल क्षेत्र। तो यहाँ पे याद रखिएगा मुंबई हाई किस लिए फेमस है? तेल शोधक कारखाना के लिए फेमस है। हीराकुंड, हीरा उड़ा, ये भी उड़ेगा, ये भी हीरा उड़ेगा, ठीक है। यहाँ देखिए हीराकुंड परियोजना कहाँ है, तो ये भी उड़ा दो। तो यहाँ पे लिखा है कि किस नदी पर है, तो महानदी पर है, याद रखिएगा। और किस राज्य में है, तो उड़ीसा में है, ठीक है, महानदी पर उड़ीसा में है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं इमेज में हीराकुंड बांध यहाँ लिख दिए। विश्व का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है, ये भी आप याद रखिएगा। वैसे भी हीरा नाम देखे हो ना, हीरा ठाकुर सूर्यवंशम मूवी, तो ये सबसे लंबा भी रहता है। अमिताभ बच्चन लंबा है ना, तो सबसे लंबा बांध कौन हो जाएगा? हीराकुंड बांध। यहाँ देखिए कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? नवीकरणीय माने होता है जो हमेशा ताज़ा निकले। क्या निकले? ताज़ा। जैसे सूर्य का प्रकाश हमेशा ताज़ा, जमीन के अंदर से जो जल निकलता है ताज़ा निकलता है। पवन ऊर्जा जो पवन चक्कियों द्वारा ऐसे चक्का होता है ना, पंखी टाइप का बड़ा बड़ा, उसके द्वारा जो निकलता है, ये सभी नवीकरणीय है जो कभी ख़त्म नहीं होता है। अनवीकरणीय उसे कहते हैं जो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे कोयला ख़त्म हो जाता है, तो ये हो जाएगा आपका। लांबा का पवन ऊर्जा कहाँ है? पवन ऊर्जा, तो लांबा का पवन ऊर्जा गुजरात में है। एक और पवन ऊर्जा है तुत्तीकोरिन में है, तमिलनाडु के तुत्तीकोरिन में दूसरा। तो पहला पवन ऊर्जा यही है, पवन ऊर्जा आप देख सकते हैं, इसके द्वारा बिजली बनाया जाता है। तो सबसे पहले बनाया गया गुजरात में और दूसरा बनाया गया तमिलनाडु के तूतीकोरिन में। चलिए शिव समुद्रम, शिव जी नाटक करते हैं ना, देखे हैं ना, शिव जी नाटक करते हैं, तो शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ है? नाटक से कर्नाटक हो जाएगा। ये आपको समझ में आ रहा होगा। अच्छा लगे ना तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि आपके शेयर और लाइक से मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा, और मोटिवेशन बढ़ेगा तो और इससे भी ज़बरदस्त ट्रिक बना करके और आपको एग्जाम में top of the best marks लाएंगे। देखिए आपका प्रोग्रेस ही मेरा प्रोग्रेस है, अगर आप बहुत अच्छा कीजिएगा ना तो बहुत मतलब दिल खुश रहेगा, वाह। और उसके बाद से एक बार ऐसा मौका ले आपको डायरेक्ट एकेडमी पर आपके नाम लेकर के और आपका इमेजेस अच्छा मार्क्स आएगा तो आपको लगाया जाएगा।
यहाँ देखिए, संरक्षण की दृष्टि से तांबे के स्थान पर किस धातु का उपयोग होता है? तो मान लो कि तार देखे हो ना, तो जब तांबा नहीं रहता है, ठीक है, तो कौन सा, किस चीज़ का तार लगता है? तो अल्मुनियम वाला तार, एल्युमिनियम का तार लगता है। अब चांदी का तार लगाओगे दीने में लूट लेगा सब, ठीक है। अगला देखो, कोडरमा, कोडरमा किस खनिज के लिए जाना जाता है? तो ये कोडरमा अबरख के लिए जाना जाता है और अबरख सबसे ज़्यादा झारखंड में होता है। कहाँ पे होता है? झारखंड में होता है, ये आप याद रखेंगे, यहाँ लिख दिए हैं अबरख झारखंड में होता है। यहाँ देखिए खेतड़ी में क्या है, खेतड़ी में क्या है आखिरकार? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका, खेतड़ी में हो जाएगा तांबा, कोयला, बक्साइड और लौह अयस्क। तो यहाँ पे आपका आंसर होना चाहिए तांबा होना चाहिए, तांबा की खाने हैं, खेतड़ी में तांबा के खाने हैं, ये कंफर्म है खेतड़ी। और पूछ देगा अगर खेतड़ी कहाँ है तो राजस्थान में है, खेतड़ी एक जिला ही है, ठीक है। अब बहुत मस्त, और इसे तीन चार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है बाबू, 2019 में और 20 में तो लगातार पूछा है। देखिए यहाँ पे बैला ढीला, अब एगो बात बताइए, समझिएगा एक चीज़ को, बहुत आसान है। आप देखिएगा जो बैल होता है लोहा की तरह मजबूत होता है, ठीक है, अगर उसे थोड़ा सा ढीला बांधिएगा ना, ठीक है, अच्छा बैल को ढीला बनेगा बार बार खोल देगा, तो पता है 36 बार बांधे हैं हम, ठीक है, अब बार बार खोल दे रहा है मेरा बैल जो था, ठीक है, क्योंकि बैलवा हम ढीला बांध रहे थे, जो बैल बांधे थे वो खूंटा वगैरह होता है ना, ठीक है, उसमें बड़ी ढीला बांध रहे तो 36 बार बांधे या खुल गया, क्योंकि बार बार ढीला बांध रहे थे, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे, क्योंकि बैल लोहे की तरह मजबूत होता है। तो बैलाडीला किस लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए। और बैलाडीला स्थान कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, याद रखिए। बैलवा को ढीला बांधे थे ना, लोहा की तरह मजबूत होता है, खोल दे रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में भी लोहा की श्रेणी है, माने लोहा निकलता है, और कहाँ पे? तो मैसाबी लौह श्रेणी है, मैसाबी, याद रखिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछेगा मैसाबी लौह श्रेणी किस लिए प्रसिद्ध है, तो मैसाबी लोहा के लिए है, किस लिए? लोहा के लिए, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद से नरकटिया, आपको बताए थे कि असम में पेट्रोलियम का बात आएगा बाबू, चुपचाप असम मार दीजिएगा या डिगबोई मार दीजिएगा, अधिकतर यही क्वेश्चन पूछता है। नरकटिया पेट्रोलियम कहाँ है? असम के डिब्रूगढ़ जिला में है, ठीक है। बिहार में भी एक जगह मात्र तेल निकलता है, बिहार में बरौनी में निकलता है, बरौनी तेल क्षेत्र बहुत फेमस है बिहार में। अंकलेश्वर कहाँ है? गुजरात में है, इसमें ऑप्शन है कि नहीं जी? गुजरात में है, यहाँ पे डी नंबर आंसर हो जाएगा गुजरात। रात में अंकलेश्वर गुजरात। अब एक और चीज़ यहाँ देखिए, नेवली में खनन किया जाने वाला प्रमुख खनिज कौन है? नेवली में खनन किया जाने वाला प्रमुख खनिज आपका यहाँ पे कौन हो सकता है? बक्साइड, लिग्नाइट। नेवली में मेरे हिसाब से होना चाहिए, इसको एक बार आप देखिएगा, एक मिनट रुकिए, लिग्नाइट होना चाहिए, नेवली में लिग्नाइट होना चाहिए, बक्साइड नहीं होना चाहिए, ठीक है, यही होगा।
बीस नंबर, बीस नंबर तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। दुर्ग जो इलाका आता है, दुर्ग माने बाउंड्री भी होता है, छत्तीसगढ़ आंसर इसका सही होना चाहिए, छत्तीसगढ़ ही होगा सही, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, हाँ ककरापाड़ा, अब सुनिए ध्यान से, ककरापाड़ा पाड़ी जितना आएगा ना ये सब गुजरात में आता है, बता रहे हैं क्या है। सुनिए, अमित शाह को देखे हैं, अमित शाह अपना नाम नहीं बता रहे, अमित शाह जो भारत के गृह मंत्री हैं, आपको पता होना चाहिए। तो देखिएगा बड़ी मोटे टाइप के हैं, पाड़ा की तरह है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा कि ककरापाड़ा कहाँ पे होगा, गुजरात में होगा। पाड़ा पाड़ी गधा उधा जितना होता है सब गुजरात में। अब मजाक नहीं कर रहे, गधा अभ्यारण्य भी गुजरात में ही है, ठीक है। तो काकरापाड़ा कहाँ पे, अब अमित शाह को इससे सुन करके गुस्सा नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो तो भारत का विकास चाहते हैं ना, तो लड़का सबको किसी तरह दिमाग में जाना चाहिए, है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे ककरापाड़ा कहाँ है, ऑप्शन में हाँ गुजरात दिया है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, फटाफट क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में कोयला का सबसे अधिक भंडार है? तो झारखंड में कोयला ज़्यादा होता है, झारखंड के झरिया वगैरह जो होता है वहाँ पे ज़्यादा है। हाँ ये थोड़ा सा बना है आपको, देखिए रास्ता तो बहुत सारा है जिससे हम लोग आते जाते रहते हैं, लेकिन पाइप वाला भी रास्ता है, पाइप लाइन जिसके जरिए तेल वगैरह आता है, ठीक है। तो कह रहा है कि हजीरा बीजापुरा जगदीशपुर गैस पाइपलाइन किस राज्य से होकर नहीं गुजरता है? तो यहाँ पे हम आपको एक मैप बनाए हैं, देखिए यहाँ पे हजीरा गुजरात में, यहाँ पे बीजापुर मध्य प्रदेश में, और ये वाला हो गया आपका जगदीशपुर हो जाएगा यूपी में, ठीक। तो किसमें ये तीनों जरूर दिया होगा, ठीक है। तो यहाँ तीनों दिया है, लेकिन यहाँ देखिए महाराष्ट्र से ये सब नहीं गुजरता है, तो ये पाइपलाइन हो जाएगा। एक वीडियो अपलोड होने वाला है पूरा का पूरा Geography चार घंटे लगातार, उसमें संपूर्ण एक ही वीडियो में Geography कंप्लीट है। है तो कहने के लिए क्लास टेंथ का, लेकिन एक चीज़ दिमाग में रखिएगा कि वो पूरा का पूरा Geography सेम मैच किया है, ठीक है। चलिए उस अभी बताए थे आपको, मैसाबी श्रेणी का संबंध निम्नलिखित में से किसमें है? तो लोहा से है, बताए थे ना, ठीक है। किससे है? लोहा से। कंफर्म है चौबीस नंबर, तो बताइए लोहा से। मैं शराबी, और शराबी लोग भी बड़ी मजबूत होते हैं, ठीक है। एकदम पी के ढिमला जाएगा, हाथ पैर तोड़ लेगा, सुबह पता चलेगा अल्लाह टूट गया, ठीक है। यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन उद्योग बॉक्साइट के कच्चे माल के रूप में उपयुक्त है? तो बॉक्साइट से क्या बनता है आप बताइए, पच्चीस नंबर का आंसर दीजिए। तो बॉक्साइट से क्या बनता है आंसर दीजिए आप, एल्युमिनियम, सीमेंट वगैरह जो भी है। यहाँ क्या बनेगा? तो एल्युमिनियम बनता है, ठीक है। और लोहा का अयस्क कौन है? वो तो हो गया एल्युमिनियम बनता है बॉक्साइट से, नीचे से जमीन के से बॉक्साइट निकलेगा, उसको शुद्ध करके एल्युमिनियम। लोहा के अयस्क तीन है, हेमाटाइट, हेमा, मेगना, मैग्नेटाइट और लिमोनाइट, ठीक है। तो हेमली याद रखिएगा, हेमली, हेमली लोहा याद रखिएगा, तीन गो है। चलिए यहाँ लिख भी दिए हैं वैसे, ठीक है। लोहा के अयस्क हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, लिमोनीट लिखा गया है, गलत लिखा गया, और ये एल्युमिनियम का हो जाएगा, ठीक है। अगला छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन एक लौह अयस्क नहीं है? लोहा का अयस्क नहीं है। एंथ्रासाइट लोहा का थोड़े है, ये तो आपका कोयला है। एंथ्रासाइट सबसे शुद्ध कोयला माना जाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए ये वाला लोहा नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मुंबई हाई किसके लिए प्रसिद्ध है? पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। मुंबई में, यहाँ से ठीक एक सौ लगभग पचहत्तर किलोमीटर दूर, ठीक है, यहाँ पे पेट्रोलियम है, मुंबई हाई है। चलिए रावत भाटा, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? तो रावत राजस्थान में होगा, राजस्थान में होगा, याद रखिएगा रावत राजस्थान में है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर सही हो जाएगा। रावत परमाणु विद्युत गृह यहाँ पे लिख भी दिए हैं कि यहाँ पे रावत परमाणु विद्युत गृह की स्थापना 1965 में हुआ था, जो कि कनाडा के सहयोग से। रट लीजिएगा, ये पूछेगा कि रावत भाटा जो राजस्थान में है किससे, तो कनाडा के सहयोग से बना है। और भारत का दूसरा परमाणु विद्युत गृह है भारत का, ये भी याद रखिएगा। ककरापारा भी एक है, ठीक है, नहीं वो नहीं है, इधर तारापुर हो जाएगा। प्रथम, भारत का प्रथम परमाणु विद्युत गृह तारापुर महाराष्ट्र में है, जो उन्नीस सौ बासठ में बना था। कब बना था? उन्नीस सौ बासठ में तारापुर, याद रखिए। तारापुर तीन चार बार क्वेश्चन पूछा है, तो तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा। और जितना भी फिल्म विलिम बनता है ना, सब महाराष्ट्र में बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से राज्य गोंडवाना क्षेत्र के अंतर्गत प्रसिद्ध है, मतलब गोंडवाना क्षेत्र के पर, के लिए प्रसिद्ध है, तो झारखंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? झारखंड, ठीक है। आपको बताए थे कि भारत के ऐसे अगर ऐसे मैप बनाए तो इधर वाला सेवन सिस्टर टर्शियरी और ऊपर वाला इलाका गोंडवाना होता है। बाबा बुदन की पहाड़ी, बाप रे बड़ी मस्त है ये। बाबा बुदन एक व्यक्ति थे जो कि <coughs> क्या किए थे कि कॉफ़ी, कॉफ़ी का सात प्रकार का बीज ला करके रोपे थे, ठीक है। तो कहाँ पे? तो कर्नाटक में। अच्छा देखो बाबा ढाबा जितना होता है सब नाटक करता है कि नहीं, तो कर्नाटक हो जाएगा आंसर। यहाँ देखिए तो कॉफ़ी का बीज लाए थे कर्नाटक में, यहाँ देखिए लिख भी दिए हैं कॉफ़ी ला करके और वहाँ कर्नाटक की पहाड़ी पर लगाए थे। हाँ मस्त क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन कोयला उत्पादन से संबंधित है? कोडरमा में कोयला होता है, बोकारो में नहीं होता है, गिरिडीह में होता है, झरिया में होता है, ये सब है झारखंड का हिस्सा, बोकारो भी झारखंड का है, लेकिन इसमें एक अलग सा अंतर क्या है ये बता देते हैं आपको। इसमें अलग सा अंतर है कि बोकारो में इस्पात, लौह इस्पात उद्योग है, लोहा का चीज़ बनता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन कौन सा है? एक तीन चार, एक तीन चार किसमें है जी? लो नहीं है का, ओ सॉरी सॉरी, अच्छा हाँ यहाँ दिया है एक तीन चार की दो तीन चार, एक तीन चार बोकारो कोडरमा। इसमें क्वेश्चन में थोड़ा बहुत डाउट है, दो तीन चार तब होना चाहिए। ये वाला डी, डी वाला आंसर में दो तीन चार कोडरमा, सॉरी ये वाला हो जाएगा, तीनों हो जाएगा, ये वाला कोडरमा नहीं होगा। बोकारो में लौह इस्पात उद्योग भी है वैसे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए तो अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर है, बालाघाट मैग्नीज क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? ठीक है, बालाघाट मैग्नीज क्षेत्र बत्तीस का आंसर हो जाएगा बाला, बाला उबाला शैतान का साला, ये हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश में। ठीक है, और एक बाबू कोई क्वेश्चन की थी कि इतना क्वेश्चन से सर हो जाएगा, बड़ा कम कम है, तो सुनिए बाबू वो देखिएगा हम जो क्वेश्चन लिखे ना उसके नीचे कुछ एक्सप्लेन भी किए हैं, उससे भी कुछ objective बनेगा और हम मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब objective किए हैं। अब ये पूछने छोटा छोटा क्वेश्चन को नहीं लिए क्योंकि एग्जाम में आया नहीं है इसीलिए, लेकिन अगर आप लोग कहेंगे तो हम ज़्यादा क्वेश्चन लाएंगे। लेकिन देखिएगा पिछला भी वीडियो देखिएगा तो उसमें भी जानते हो क्या हुआ, हम जो गेस किए ना जिस तरह से उसी हिसाब से एग्जाम में आया है। ज़्यादा प्रेशर लेके हम लोगों को नहीं पढ़ना है। ठीक है, एनीवे ठीक है, हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है बाबू। निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तैंतीस नंबर, तो तैंतीस का हो जाएगा डी। आप कहिएगा सर परंपरागत ऊर्जा स्रोत किसे कहते हैं? तो परंपरागत का मतलब होता है कि हम लोग जमीन के नीचे बहुत दिनों से है लेकिन उसको निकाल करके इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, परम मतलब निकाल के इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, उसी को परंपरागत कहते हैं। लेकिन ये तो दिख रहा है ना, ये निकालो चाहे ना निकालो, सौर से ऊर्जा मिलता है, बाद में सोलर लगा लेना है, तो ये गैर परंपरागत है, यही सब परंपरागत है, यहाँ पे लिख भी दिए हैं। अब आइए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से राज्य नरौरा, नरौरा नाभिकीय ऊर्जा उत्तर प्रदेश में आता है, यूपी में आता है, ये ये देख लीजिएगा, यहाँ से बिजली बनता है, ठीक है। नरौरा, इसमें भी र र है, उत्तर प्रदेश में भी, प्रदेश में भी र, उत्तर में भी र, ठीक है, तो नरौरा में भी दो तीन गो र है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पारंपरिक ऊर्जा है? तो वही बात है, पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन हो जाएगा? कोयला हो जाएगा, पेट्रोलियम, ये तो दोनों है जी, कोयला भी है पेट्रोलियम भी है, प्राकृतिक है, हाँ, तो डी नंबर आंसर हो जाएगा, इनमें से सभी आंसर हो जाएगा। आ जाओ झरिया झारखंड वाला, ठीक है, वैसे बता भी दिए आंसर। झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में? तो झरिया झारखंड में। देखिए यहाँ जला जला करके अंदर से कितना रिस्क होता है पैसा कमाना, और पैसा है तो सब कुछ है, अगर आपके पास पैसे हैं तो लोग पूछेंगे आप कैसे हैं, याद रखिएगा। भारत में प्रथम नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई है। पहली बार भारत में नाभिकीय ऊर्जा परियोजना कहाँ पे और कब बनाया गया? कब तो हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ, ये जान लीजिए, ठीक है। कहाँ पे? तो नरौरा में। नरौरा कहाँ, सॉरी तारापुर में। और तारापुर कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। वही फिल्मों वाला जमाना, कोनो काम महाराष्ट्र में पहले होता है, मुंबई में सब हीरो हीरोइन रहती है, उन लोगों के लिए व्यवस्था जल्दी हो जाता है। यहाँ देखिए हीराकुंड परियोजना अवस्थित है। हीराकुंड बांध कहाँ है? तो ये हो जाएगा उड़ीसा, हीरा उड़ उड़ जा, हीरा उड़ जा, तो ये हो जाएगा अड़तीस नंबर का हो जाएगा ए।
निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का अनवीकरणीय संसाधन है जो कभी खत्म नहीं होता, हो जा, सॉरी, अनवीकरणीय संसाधन है। तो नवीकरणीय माने होता है खत्म नहीं हो, अनवीकरण जो खत्म हो जाता है, कोयला खत्म हो जाता है, ठीक है। हाँ, बैलाडीला फिर आ गया जी, बैलाडीला बड़ी मजबूत था लोहा की तरह, ठीक है, 36 बार बांधे थे हम उसको। तो ये बताइए बैलाडीला लौह अयस्क किस राज्य में पाया जाता है? तो 36 बार से छत्तीसगढ़ याद रखिएगा, ठीक है। आप आंसर को कमेंट कीजिएगा ना बाबू, तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तारापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है, तो तारापुर कहाँ है? वही है, तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा, महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र। 42 नंबर, शायद आज का लास्ट क्वेश्चन या सेकंड लास्ट क्वेश्चन होना चाहिए। गैर अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, यानी गैल यहाँ पे लिखा भी है, गैस की स्थापना कब हुई? तो 1900, देखिए यहाँ से ट्रिक एक बता रहे हैं, 1984 में ये हुआ था। एक या gas authority of India limited. लेकिन अगर एक क्वेश्चन पूछे कि परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना, तो इसको खाली पलट दीजिए, तो 1948 में हुआ था। तो यहाँ दो गो आप याद रखेंगे, यहाँ पे याद रख लीजिए। देखिए तो यहाँ पे gas authority of India limited 1984 और परमाणु ऊर्जा आयोग, खाली इसको पलट दिए हैं तो 1948, और मुंबई परमाणु ऊर्जा संस्था 1954, ठीक है। तो यहाँ पे वही क्वेश्चन पूछा गया है, आपको ये खुद कमेंट कीजिए तो कि परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किसको पलटे थे, इसको पलटे थे, तो आंसर ये वाला हो जाएगा 1948। तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको समझ में आया होगा। तो देखिए हम तो लाइक करने को बोलते ही हैं, देखिए जितना आपका लाइक और कमेंट जितना ज़्यादा होगा मज़ा आता है पढ़ने में, और उसके बाद से वीडियो बनाने में और जुनून आता है और, और भी मस्त मस्त। हाँ, अब एक और आपको इन्फॉर्मेशन दे दें कि आपका हिस्ट्री आज से तो नहीं, लेकिन कल से आपका हिस्ट्री शाम को 6 बजे डेली वीडियो अपलोड होगा, ठीक है। आप उसको देख लीजिएगा। हिस्ट्री और geography then and there आपको 5 से 7 दिन में पूरा कंप्लीट कर देंगे, ठीक है, एक हफ्ता में कंप्लीट। उसके बाद से सब्जेक्टिव मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बताएंगे वो आएगा, ये मेरी गारंटी है। इस बात का हम घमंड नहीं कर रहे हैं बाबू, ठीक है। लेकिन आप कभी वीडियो देखिएगा, एक बार मैथमेटिक्स का गेस कराए थे, मात्र पूरे किताब से 5 क्वेश्चन, वो पांचों क्वेश्चन आ गया था, जिसमें 5 नंबर वाला दो ठो था, ठीक है। आप अगर भरोसा नहीं तो एक बार जा करके प्लेलिस्ट खोल करके दे सकते हैं, ठीक है। एनीवे अभी भरोसा और मत कीजिए, अभी एग्जाम का तैयारी कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।